श्री शिवाय नमस्तुभ्यम, हर हर महादेव। कैसे हैं आप सब? देखिए, अमावस्या की जो तिथि है वो आज 28 तारीख को भी है और 29 तारीख को भी है, यानी कि दो दिन अमावस्या तिथि रहेगी और 29 तारीख को उदया तिथि है। तो इसीलिए आपको केवल तीन दीपक आप 28 तारीख को भी जला सकते हैं या 29 तारीख की रात्रि में भी जला सकते हैं, जिससे आपके जो पितृ हैं वो प्रसन्न होंगे और आपके जीवन में अथाह खुशी आएगी। देखिए, हमारे पितृ जब प्रसन्न होते हैं तो हमारे घर के कई कार्य अपने आप ही सुधरने लग जाते हैं। हमारे पितृ जब प्रसन्न होते हैं तो हमारे जीवन के सारे विघ्न वैसे ही दूर हो जाते हैं। तो इसीलिए हमारे घर के पितरों को प्रसन्न करने के लिए नियमित तौर पर, नियमित समय पर, नियमित तिथि पर हमें कुछ ना कुछ उपाय जरूर करना चाहिए। पूज्य गुरुदेव की ही कथा सुनकर के समझाने का पूरा प्रयास करूंगा और आपको समझ में भी आएगा। बहुत ही आसान सा उपाय है, हर कोई ये उपाय कर सकता है। देखिए, करना क्या है, केवल तीन दीपक आपको लेना है। आटे के दीपक भी बना सकते हैं या तो माटी के दीपक भी ले सकते हैं, ठीक है। तीन दीपक के अंदर या तो आप घी भर लें या तो आप सरसों का तेल भर लें। अब ये जो तीन दीपक हैं, अब बड़े ही ध्यान से सुनना किस प्रकार से उपाय करना है। आपको जो पहला दीपक जो जलाना है वो आप आपके घर के मटके के वहां पर जलाएंगे। जो परिंडा होता है ना, वहां पर जहां पर हमारे पितरों का निवास होता है, जहां पर हमारे पितरों का स्थान होता है, वहीं पर आपको एक दीपक जलाना है दक्षिण मुखी, ठीक है। और उस दीपक के अंदर आपको काले तिल डाल देना है। यदि काले तिल नहीं है तो कोई बात नहीं, केवल दीपक ही जला दें, नहीं तो आप काले तिल के ग्यारह दाने भी डाल सकते हैं। वहीं पर आपको ओम पितृ देवताय नमः इस मंत्र का आपको जाप करना है, ठीक है। पहला दीपक आपने वहां पर लगा दिया। अब जो दूसरा दीपक है वो आपको आपके घर के नैऋत्य कोण यानी कि दक्षिण और पश्चिम का जो कोना है वहां पर आपको दक्षिण मुखी दीपक आपको लगाना है। और जब आप मंत्र का जाप करते हैं ना, ओम पितृ देवताय नमः, तो आपका जो मुख होगा वो भी दक्षिण दिशा की तरफ ही होना चाहिए। आ गई आपको बात समझ में। और उस दीपक के अंदर भी ग्यारह काले तिल के दाने आपको डाल देना है, ठीक है। पहला दीपक आपने परिंडी पे लगा दिया, दूसरा दीपक आपने लगा दिया आपके घर के नैऋत्य कोण में। देखिए, अब बिल्कुल ध्यान से समझिएगा, तीसरा जो दीपक है या तो आप पीपल के पेड़ के वहां पर, जड़ के वहां पर रख करके आ जाए, ठीक है, दक्षिण मुखी ही होना चाहिए। अगर पीपल के पेड़ के वहां पर नहीं जा सकते हैं हैं तो आप आपके घर के मुख्य द्वार पर, जैसे ही आप घर से बाहर निकलते हैं तो आपको सीधे तरफ दक्षिण मुखी दीपक आपको रख देना है, ठीक है। और उसके अंदर भी आपको काले तिल डाल देना है। तीनों दीपक आपने पितरों के निमित्त लगा दिए अमावस्या की काली रात्रि में। आपने ये जो दीपक लगाए हैं, ठीक है, तो आप दीपक लगाने के बाद आप आपके घर के कोई भी द्वार को आपको बंद नहीं करना है। आप जैसा मुख्य द्वार जो रहता है ना घर का, जो मेन गेट है, वो खुला ही रहना चाहिए। ऐसा नहीं कि आपने दीपक लगा दिया ना उसको बंद कर दिया, ऐसा आपको बिल्कुल भी नहीं करना है, ठीक है। तीनों दीपक जल रहे हैं, आपने तीनों दीपक के वहां पर ओम पितृ देवताय नमः इस मंत्र का ग्यारह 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 बार जाप करा, यानी कि तैंतीस बार आपने जाप करा। तो इस प्रकार से ये क्रिया करनी है। और अब आपको क्या करना है, पितरों से प्रार्थना करनी है कि जो भी हमारी गलती है, यदि हमारी क्रिया में हमने कोई भी कार्य गलत किए हो तो उसके लिए भी हमें क्षमा मांगिए। यदि हमने समय समय पर आपको याद नहीं किया हो तो उसके लिए भी आपको क्षमा मांगनी है। और हम पर प्रसन्न हो ऐसे शुभ भावों के साथ आपको केवल तीन दीपक, तीनों जगह जो है वो सर्वोत्तम जगह है और तीनों जगह आपको दीपक लगा देना है। अगर कुछ भी चीज़ समझ में ना आए तो कमेंट में पूछ लेना, गलती बिल्कुल भी नहीं करना है। श्री शिवाय नमस्तुभ्यम, हर हर महादेव।